हेलो श्टुडेंट्स इस वीडियो में मैं आपको B.Sc. 50 सेमेश्टर जो अब आपकी नए सिक्षानिती लगे चुकी है N.E.P. 2024 का मैट का पेपर नमबर फर्स्ट जो की यहाँ पर आपको दिख दिरा होगा Abstract Algebra मैं यहाँ पर आपको इस वीडियो में Abstract Algebra का त्रिवेसर कोश्चन पेपर दिखाने वाला हूँ 2024 का और साथ ही इस पेपर में जो कोश्चन हमारे most repeated है most important है वो सारे के सारे कोश्चन मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ तो वीडियो को पूरा देखना और बिल्कुल भी skip मत करना जो यहाँ पर मैं आपको कोश्चन से बता हूँ आप पढ़ लेना अराम से आप पास हो जाएंगे और अगर आपने इस पेपर में कुछ भी नहीं पढ़ रखा है तो आप यहाँ पर abstract algebra के दो या तीन साल के प्रीवेस एर कोश्चन पेपर को धंग से तयार करने आराम से आप पास हो जाएंगे क्योंकि आपके जादतर प्रीवेस एर कोश्चन पेपर ही repeat होते रहते हैं नए कोश्चन बहुत कम ही पूछे जाते हैं तो अगर आप इन पेपर्स को धंग से पढ़ लेंगे तो अराम से आप पास हो जाएंगे और अगर आप VST 5th semester के और भी subject के प्रीवेस एर कोश्चन पेपर को देखना चाते हो तो मैंने इसकी proper playlist बना रखी है और उस playlist का लिंक में डिस्क्रिशन में भी देद हुआ वहां से जाकर आप देख ले रहा और इस playlist को आप अपने दोस्तों के साथ भी जरूँ शेयर करना तो मैंत के पहले paper को start करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हो तो सबसे पहले आप चैनल को subscribe कर ले और सबसे मैंत पूर बैल आइकन को all पर प्रेस कर ले जिससे क्या है मैं जब भी इसी तरीके से और भी previous question paper या important questions पर video upload करूँ तो उसकी notification आपके पास सबसे पहले चाह सके अब आगे हम देखते हैं इस paper में ऐसे कौन-कौन से questions हैं जो कि हमारे जादा तर हर साल repeat होते रहते हैं लेकिन उससे पहले यहां पर मैं आपको paper के pattern के बारे में बता देता हूँ यह paper आपका 3 घंटे का होता है और 75 नमबर का होता है इसमें हमें 2 sections दे रखते होते हैं section A और section B section A में से हमें 5 questions करने होता हैं जिसमें से हमारा A कोशन होता है, 6 नम्बर का, ऐसे ही section B में से हमें तीन कोशन करने होते हैं और एक कोशन होता है हमारा 15 नम्बर का, तो एक एक करकर यहां पर मैं आपको दूनों sections की questions दिखा देता हूँ, तो यहां से हमारा section A start हो जाएगा और जैसे मैंने आपको बताया था वैसे यहां पर हमें दे भी रखा है और यह हमारा पहला portion है जादे important तो नहीं है लेकिन आप इस portion को एक बार देख लेना अब मैं आपको इसके और questions आगे दिखा देता हूँ और यह जो हमारा question number 2, question number 3 और question number 4 तो इसमें जो हमारा question number 2 और question number 4 है यह दोनों ही questions हमारे most important question है और जादार हमारे exam में आते रहते हैं आप इन questions को जरूरी तयार कर जाना यह questions हमारे जादार exam में repeat होते रहते हैं और यह जो हमारा question number 4 है जिसमें हमसे पूछ रखा है यह question हमारे जातर हर साले repeat होता रहता है तो इस question को आप प्रूप समझ लें या फिर क्योर्म समझ लें लेकिन आप इस question को हाथ वाथ तयार कर लेना यह हमारा repeat होता रहता है अब यहां से आप इन questions को note कर लें तो यह हमारा इसका अगला question question number 5, question number 6 और question number 7 तो इसमें जो हमारा question number 6 है जिसमें हमसे पूछ रखा है वो मैं आपको भी बता देता हूँ यह हमारा most important question है आप इस question को भी जरूर तयार कर लेना इस question में हमसे पूछ रखा है proof that the intersection of any two subrings of a ring R is a subring of R यह हमें proof करके दिखाना है इस तरीकी के हमारे पास दो questions है दोनों को यह आप धंग से तयार कर लेना क्योंकि यह दोनों ही questions बदल बदल कर exam में आते रहते हैं और यह जो आपका question number 8 है जिसमें हमें यहाँ पर कुछ पॉइंट दे रखे हैं जिनके यहाँ पर हमें एक तरीकी से हमें define करना है या आप यह सूर्ट लिंग के हमें परिवाशा लिखनी है define करने के लिए आपके topics आते रहते हैं एक question अप इस तरीके का long question में भी आ जाता है तो आप इन topics को बिढ़न से पढ़ लेना एक बार अब यहाँ से हमारा section बीश काड़ हो जाएगा जिसमें हमें long question दे रखे हैं और यहाँ पर हमें तीनी long question करने है और section बीश हो जाएगा हमारा 45 नमबर का यह हमें एक question दे रखा है question number 9 इसको आप देख लेना ज़्यादा chances तो नहीं है इस question की फिर भी आप exam से पहले इसको देख लेना एक बार अब यहाँ जे इस paper में जितने भी questions हमें दे रखे हैं सारे questions हमारे most important हैं तो आप इन questions को भी जरूर तैयार कर लेना question number 10, question number 11, question number 12, तीनों ही questions हमारे most important हैं इनको आप जरूर तैयार करके जाएं और यह question आपका short question में भी आ सकता है इस बात कभी आप ज्यान लखना और यह जो मैं theorem दे रखिया है Lagrange's theorem यह हमारी most important theorem है आप इस theorem को जरूर तैयार कर लेना यहां पर आपको पहले इसका statement लिखना है उसके बाद में theorem को प्रूफ करके दिखाना है और यह आपकी long question में आई हुई है इस बात कभी आप ज्यान लखना और short question के लिए भी आप इन questions को जरूर तैयार रखने जाना अब मैं आपको इस paper के बचर हुए questions भी दिखा देता हूँ तो यह हमारा इसका last question question number 13 जिसमें हमसे पूछ रखा है proof that a finite integral domain is a field यह भी हमारा most important है और यहां पर आप देख भी सकते हैं कि इतने छोटे-छोटे questions हमारे long question में भी आए हुए है तो आप इन questions को short question के लिए भी जरूर तयार रखे जाएं जिन इस trend को pass होना है इन questions को तो दंग से पढ़ लेना अराम से आप pass हो जाएंगे तो यह था मारा math का पहला paper जो कि यहां पर मैं आपको देखा भी चुका हूँ आप इस paper को धन से तयार कर लेना अराम से आप pass हो जाएंगे और साथ ही अगर आपको इस paper के किसी भी question में कोई भी doubt हो तो आप comment करकर जरूर पूछ लेना तो यह था हमारा कुमाओ यूनिवेस्टी B.Sc. 50 semester बालो का 2024 का math का पहला paper जो कि था हमारा abstract algebra जो कि मैं यहां पर आपको दिखा भी चुका हूँ और उमीद ही करता हूँ कि यहां से आपने सभी questions को note कर भी लिया होगा और इस paper में जो questions मैंने आपर आपको most important बताए है उनको तो आप धंग से तैयार कर लेना अराम से आप pass हो जाएंगे और साथी अगर आपको B.Sc. 50 semester की और किसी subject के भी previous year question paper चाहिए हो तो आप इस वीडियो में comment कर देना उस subject के previous year question paper के उपर मैं जल से अले वीडियो लेकर के आ जाऊंगा और ये वीडियो अगर आपके exam के लिए थोड़ी सी भी helpful रही हो तो सबसे पहले जाकर आप चैनल को subscribe कर लें और सबसे महत पूर बैल आइकन को all पर प्रेस कर लें जिससे क्या है मैं जब भी इसी तरह के से और भी previous year question paper या फिर important questions पर video upload करूँ तो उसकी notification आपके पास सबसे पहले जा सके अब मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में तब तक आप इस वीडियो को like करें comment करें comment करकर हमें जुरूर पताएं ये वीडियो आपके exam के लिए helpful थी या नहीं थी और इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ share करना बिलकुल न भूलें और next वीडियो का wait करें